गौर से देखा ई मनई के चेहरे से सीधा दिखे वाला ई मनई तीन तीन मेहरारू के भतार हो।
तोरा दिल में कौनो खुशी नहीं खे। शादी से पहले तो बड़ा बेचैनी रहल कि कब हमनी के बिया होके सुहाग रात होई।
बुढ़े जवानी गुदगुदी होता, ए राजा जल्दी से फूल का कोटा, लाइट नहीं खेत को राधा वाला इन्वर्टर चला के।
नमस्कार, मैं एकता बहल और आप लोग देख रहे हैं Planet Bhojpuri. देखिए, EK RAJAI TEEN LUGAI डबल मीनिंग बिल्कुल नहीं है। ये बहुत ही साफ सुथरी फिल्म है और ये एक आम आदमी की कहानी है, हमारे आपके जैसे आम आदमी की, कि कैसे एक आम आदमी परेशानी में फंसता है और फिर कैसे उन परेशानियों में निकलता है और उसके साथ क्या-क्या होता है और आप कैसे लोट-पोट हंसते हैं उस पर। ऐसी फिल्म है, इसका कोई डबल मीनिंग नहीं है, इसमें कुछ भी गंदा नहीं है। आ, देखिए, मैं, आ, ये मेरी पहली फिल्म है और मैं कुछ अच्छा करना चाहती थी, तो मुझे भोजपुरी फिल्मों के बारे में पता चला और प्रियंका चोपड़ा जैसी महान हस्ती ने भोजपुरी फिल्म अनाउंस की, तो मुझे लगा कि मुझे भी करना चाहिए। देखिए, नाम डबल मीनिंग है। अब आज के ज़माने में मैं जय गंगा या जय संतोषी मैया बनाऊंगी तो शायद आप लोग देखने नहीं जाएंगे, बट EK RAJAI TEEN LUGAI को एक बार देखने जाइएगा और अकेले जाइएगा और उसके बाद आप डिसाइड करिएगा कि परिवार को लेकर जाएंगे या नहीं। कास्टिंग में मैंने इस तरीके से ध्यान रखना कि रखा कि मुझे कहानी के हिसाब से हीरो हीरोइंस चाहिए थे। मेरी कहानी एक आम आदमी जैसी है जिसमें मैंने बहुत बड़े कलाकार नहीं लिए हैं, लेकिन मैंने ऐसे व्यक्ति को चुना है जो मेरी कहानी पे मेरी हीरोइंस के साथ दिखे, अच्छा लगे और अच्छे के साथ साथ उनको ऐसा लगे कि हाँ सच में ये घटनाएं घटती हैं और उससे कैसे बचा और कैसे निकला जाए। देखिए, आज भोजपुरी इंडस्ट्री का हर कोई बंदा इसलिए मुझे जानता है क्योंकि सब जानते हैं कि मैंने एक सफल प्रयोग किया है और एक ऐसे प्रयोग में जहां आज 10-10, 20-20 फिल्में बनाने के बाद भी प्रोड्यूसर नहीं पहुंच पाते, उस वो मुकाम मैंने बहुत जल्द हासिल किया है, इसलिए मुझे इंडस्ट्री का एक एक बंदा जानता है। मेरी फिल्म में म्यूज़िक EK RAJAI TEEN LUGAI में छोटे बाबा जी ने दिया है, जो कि आज भोजपुरी इंडस्ट्री में नंबर वन पे हैं। शायद आनंद मिलन जी के साथ उनका कंपैरिजन होता है। बहुत बड़ी बड़ी फिल्मों का उन्होंने म्यूज़िक दिया है और उनका सहयोग सबसे ज़्यादा मुझे जो ये रहा है कि उन्होंने तकरीबन 40 से 50 गाने मुझे सुनाए, जिसमें से निकाल के मैंने और डायरेक्टर ने बैठ के ये गाने फाइनल किए हैं, जो आज भोजपुरी सिनेमा में जो भोजपुरी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं, बहुत हिट जा रहे हैं हमारे गाने। ऑडियंस से मैं सिर्फ इतना दरख्वास्त करना चाहूँगी कि प्लीज़ जब भी मेरी ये फिल्म रिलीज़ हो, आप अपने नज़दीकी सिनेमा घरों में जाएं, पहले अकेले जाएं, फिल्म देखें, उसके बाद अपने परिवार को लेकर जाएं। आप डिसाइड करिए कि फिल्म कैसी है, परिवार को दिखाने लेके जानी है या नहीं। और मैं दावे के साथ ये बात बोल सकती हूँ कि आप दोबारा दोबारा इस फिल्म को देखेंगे।
Planet Bhojpuri.